स्री सिवाय नमस्त उभ्यम आर रूप 14 से और गुरुजी ने अपनी लिस्ट बता दी है कि कैसे हम सभी को आज शाम पूजा करनी है और चौमुखा दीपक का नियम लेना है परणतु इसका एक सही विधान है सही विधी से कीजिएगा तभी आपको परिपूर्ण फल प्राप फूल पत्ति इत्यादी भी आप सभी नहीं उठाएं इस बात का दिहान रखें एक वहां पर यर्थत घर से बाहर इसे नहीं जाने देना है पांस दिनों की पूजा के बाद ही घर से बाहर यह जाएगी आपको एक कटोरी या कोई एक बरतन अपने मंदिर के पास रखना है उसमें फूल पत्ती चड़ाई हुई जो एक्ष्टा सामगरी है जिसे भगवांजी से आप निकाल रहे हैं उतार रहे हैं उसे इखटा कर लें अभी इन 5 दिनों में कोशिश करें आप जो है इन्हें कभी भी बाहर नहीं फैके माता लक्ष्मी से जुड़ी हुई कोई भी दिनों में आप बाहर नहीं फैकी जाएगी घर का जो मंदीर है आभी तक आपने सफाई नहीं की है तो आप सभी अब कुछ भी नहीं करें घर के मंदीर में जाले वगए ना नशी करें आप किसी कपड़े से हुच लीजिए परंतु ध्यान रहे, जाड़ो इत्यादी का प्रयोग अपने घर के मंदिर में कम ही करें, तभी सुफल देने वाला होता है, अब आप सभी को आज शाम की अर्था रूप 14 की पूजा कैसे करनी है, आप सभी को जहां पर भी आपने पाटा विराजमान कर रखा है, जिसमें दो आपने सिक्के रख रखे हैं, उसी का आज आपको पूजन करना है, वही पूजा की थाली रहेगी, आप चाहें तो उस पूजा की थाली को धो सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, परंतु सिक्के मुर्ती स्वरूप हैं, उन्हीं का आज पूजन करना है, थाली धो सकते थाली को धोकर आप उसके उपर एक स्वास्तिक बना लीजिए वापस से वही दो सिक्के आपको विराजमान करने हैं गुरुजी के कहे अनुसार आज आपको एक चौमुखा दीपक सरसो के तेल का लेना होगा जिसमें आपको सरसो डालनी होगी पीली सरसो है तो पीली डाल ली अभी तो गुरुजी ने जो लिस्ट बताई है उसमें एक घी के दीपक का कम बता रखा है परन्तु एक दूसरा गुरुजी ने अपनी कथा हुई थी तो उसमें बताया था कि हमें एक घी का दीपक भी साथ के साथ लगाना है सरसो का तेल का जो दीपक होगा वह भगवान जी के अर्था जो दो सिक्के हैं उनके भाई तरफ लगाया जाएगा और जो घी का दीपक है वह भगवान जी के दाहिने तरफ लगाया जाएगा ठीक है अब शाम को पूजा कैसे करनी होती है स्वास्तिक बना लेना है उसके उपर दो सिक्के रखने हैं और आपके पास गुर समर्पित करना है आपके प्रशन आ रहे हैं दीदी अमर्बेल के टुकडे नहीं मिल पा रहे हैं तो क्या करें तो आप सभी जो है अमर्बेल के टुकडे ना मिल पाए तो आप सभी जो है उसके स्थान पर चावल का दाना या पुस्प का प्रियोग कर सकते हैं कोई चिंता टेंशन की बात है ही नहीं अब आप सभी को वहाँ पर जो है आप सभी इसके साथ साथ हल्दी कुमकुम कैसे समर्पित करनी है अपने हाथों को आपको लेना है दोनों हाथों को उनमें हल्दी और कुमकुम एक हाथ से नहीं दोनों हाथ से पहले हल्दी समर्पित करें पांच पर जो भोग लगा है आपके पास जो नई मिठाई इत्या दियाई है या खीर इत्या दिलाते हैं तो उसका भोग लगा दीजिए जल का लोटा रख दीजिए विदिविधान से सुरू में जल के छीटे दे रोली चंदन मोली अक्षत लगाएं सभी दो सिक्कों में विदिवि कर लिजे और साथी दूसरा एक घी का दीपक भी लगा लिजेगा आप देखे पूजा इस तल पर खाली तो आप रखेंगे नहीं घी का दीपक जरूर से लगाईएगा अब आपको जो आपने चौमुखा दीपक लिया है न विदिविधान से पूजन हो जाने के बाद सारी चीजा समर्पित करने के बाद भोग प्रशात संपूर्ण कारी कर लेने के बाद भूल चुक के लिए छमा प्रार्थी होने के बाद कि हे कुवेड जी महराज हे मातालक्षमी हे गड़ेश जी महराज हे काली 14 वी आज कहा जाता है रूप 14 हे मातारानी के सुन्दर चुछा देना बरकत देना ऐसी प्राठना करते हुए आप सभी को क्या करना है कि जो चौमुखा दीपक है जिसमें आपने सरसों का तेल और पीली सरसों मिला रखी है आप सभी को मातालक्षमी की जो दोस्तिक्ये हैं उनकी पूरी तरह से आरती कर लेनी है और उस दीपक को पूरे घर में भी आपको घुमाना है इस चीज का ध्यान रखिएगा खिटकी दर्वाजे गुरुजी ने खाया है खोल देना है और आप सभी को इसे ले जाकर पूरे घर में घुमाना है ज़ात का ध्यान रखें और आप सभी को इसे घर के दर्वाजे पर प्रज्वलित कर होता दो-तीन गेट घर के दरवाजे पर नहीं लगी रहते हैं घर का मुख्य दरवाज एक ही होता है तो वहां से आना जाना लगा रहता है लोगों का तो कोई दुरघट ना इत्यादी भी हो सकती है ऐसे में आप मुख्य दरवाजे के बीच ओ नहीं लगा सकते तो किनारी की तरफ लगा लेंगे तो भी यह परियाथ रहेगा सुब फलो की प्राप्ति में सायक होगा सुबह इस दीपक को ले जाकर आप जो है किसी भी कच्रे इत्यादी के स्थान पर फैक दीजे इसका दुबारा प्रियोग ना लेजिएगा क्योंकि खेलने में हैं अगर जब तक चौमुखत दीपक प्रेजोलित होता है तब तक आप सभी को कोई भी पैसो का लेंडेन नहीं करना है पैसो का लेंडेन तो हम साम के समय करते नहीं है, सभी जो जानकार विक्ती होते हैं, साथ के साथ दूद, दही, इत्यारी भी, धनिया इत्यारी भी, इंडिनो देना, सुवर, स्रेष्ट, खलो की प्राप्ती में सहाइक नहीं होता, आप जानते होंगे, तो इस चीज का भी आप ध्यान रखते ये सवाल आ रहे हैं कि दीदी, हम सभी जो सामगरी है, उसका क्या करें, तो आप सभी को बताते चलो, अब ही उस सामगरी पर फित्मी नहीं करना, धन्तेरस की पूजा में जो सामगरी प्रियोग में हुई है, और वहां पर जो चौकी है, जो देवी देवता है, उन्हें पा जित कर देंगे, इसका विस्तार से वीडियो दोंगी, पर अभी आप ध्यान रखेगा, कोई भी चीज आपको कहीं भी रखनी नहीं है, कहीं भी आपको वो नहीं करना परेशन, तो आप जहां जो चीज हैं, उसे वहीं पर रखे रहने दे, और चिंता टेंशन कोई भी जो आपने गुरुजी के कहें अनुसार, पूजा की थी कमल गटे इत्यादी की, तो वह कैसे कहां रखना है, तो उन्हें आप कई बार प्रियोग में ले सकते हैं, यह चीजां कभी भी अपवित्र नहीं होती, भूल फल तो अपवित्र हो जाते हैं, परन्तु प्रियोग मे ली हुई कमल गटा, कोडी, सुपाडी, कई बार प्रियोग में ली जाती है, यह पेड़ों के या फलों के बीज होते हैं, जिन्हें कभी भी पवित्र अर्था जूठा नहीं माने जाता, तो इन्हें कई बार आप प्रियोग में ले सकते हैं, तो चिंता अटेंशन की कोई बात नहीं है, आपके कोई भी अभी भी प्रश्न हो, तो आप कमेंट्स में पूछ लीजेगा, कल सभी सवालों का जवाब में दे दूँगी, तो इस तरह से आपको आज शाम की पूजा रखनी है, सुन्दर सुसजीत अवस्ता में तयार हुए, आज उप्टन लगाईए, बहुत अच्छी अवस्ता में अपना साज स्रिंगार करें, सुन्दर अवस्ता में तयार हो जाए, बुद्धवार का दिन भी है, आज और नाखुन वगर काट सकते हैं, बाल काट सकते हैं, और महला पूरुसा को आज सुन्दर अवस्ता में सोना, चादी, सुन्दर कम पहन परन्तु अच्छी अवस्ता में तयार होका रहना चाहिए इसे दाना लक्षमी का आगमन होता है और परिबार में बरकत बनी रहती है इन दो दीपदानों के अलावा जो घीका दीपग जहां पूजा इस्थल है वहाँ पर तो लगा नहीं है अखंड नहीं लगाना है सामान्य आपको रखना है ठीक है जिनता टेंशन की बात नहीं है जितनी देर यह प्रज्वलीत होता रहे उतना अच्छा रहता है तो आप सभी को इसे छोड़ देना है ऐसे का ऐसे ही और वी दिविदान से आज की पूजा संपन करनी है खूब दीबदान करे तुलसीमा, पीपल, ब संपन करे साल भर किसी चीज की कमी नहीं होगी इस तरह से आपको आज की पूजा करनी है कोई भीकशुक मांगने आता है तो उन्हेंते कोई ना कोई वस्तो अपनी तरह से उन्हें प्रदान करे कैसा लगा वीडियो बताइएगा जरूर कोई भी प्रश्न हो कोई भी बात हो कमेंट्स के द्वारा पूछ लेजेगा हर हर महादेव कमेंट्स में लिखना ना भोले